गाज़ घास एक खरपत्वार पीट है जिसका वैज्ञानिक नाम पार्थेनियम हिस्टेरोफोरस पार्थेनियम हिस्टेरोफोरस है यह खरपत्वार कमकोसिटी कुनकी होती है और हुबहु गाज़ कैरत पौधो जैसी दिखती है इसे कैरत ग्रास, कॉंग्रेस घास, कॉंग्रेस ग्रास और क्षित्रिय भाशा में सफेद्टों की चटक चांदनियादी नामों से भी जाना जाता है यह एक वर्शिय शाकिय पौधा है जिसकी लिंबाई लगभग 1.0 से 1.5 मीटर तक हो सकती है हर एक गाज़ घास खरपतवार लगभग 1.005.00 बहुती छोटे छोटे बीच पैदा करता है वैसे तो यह घास हर दरे के वातारन में उच जाती है मगर नम और छायादार स्थानों पर अधिक तेजी से उचती है बहुत अधिक रूप से गाज़ घास, खाली स्थानों, विकार पड़ी भूमियों, वेस्ट लैंड और योगिक शेत रूप, सड़क की किनारों, वेल्वे लाइनों आधी पर पाई जाती है इसका प्रकोब फस्थानों जैसे धान, जुवार्ट सौगम, मक्का, सुयाबी, मतर्तिल, अरंटी, गन्ना, बाज्रा, मूनफली, ग्राउंड नर्ग सबजियों एवं उध्यान फस्थानों में भी देखा जा सकता है इस खर्पत्वार से फस्थानों की पैदावार में लगभग 40% तक की कमी हो जाती है यह खास अनेक हानिकारक रासायनिक तत्वर chemical elements भी उक्सजित करती है जिससे विपिन फस्थानों के बीजों का अंकुरंट germination नहीं हो पाता है इस खर्पत्वार के लगादार संपट में आने से मनुष्य को dermatitis, dermatitis, eczema, allergy, allergy, बुखार, derma, asthma जैसी गंभीर रोख हो जाती है पशुओं के लिए यह खर्पत्वार भी बहुत ही अधिक विशाथ है इसके खाने से पशुओं में अनेक प्रकार के रोग उद्बन हो जाते हैं और दुधारू पशुओं मिल्च आनिमल्स के दुधमे करवाहत भी आने लगती है इसकी रोगधाम या नियंत्रन यांत्रिक विधीक mechanical method द्वारा की जा सकती है नम जमीन में इस खर्पतवार को फूल आने से पहले हाथ से उखाड कर या खूर्टी से हटा कर एकटा करके जला देने से काफी हद तक इसका नियंत्रन किया जा सकता है वैसे तो यहाँ दिखाने कारक घास या खर्पतवार है मगर सही प्रबंधन से इसका नियंत्रन और उप्योग किया जा सकता है जैसे गाज़ घास के पौधे में अनेही अगून भी पाय जाते हैं चिनका प्रयूग की नाशकों अनसेक्टसाइट्स चिवान नाशक गेवं खर्पतवार नाशक दवायों के नियर्मान में किया जा सकता है पायोगैस पायोगैस नियर्मान में भी गोबर के साथ इसका प्रयूग किया जा सकता है पल्वार की रूप में इसका जमीन पर आवरन बनाकर प्रयोग करने से दूसरे खर्पतवार की वृत्थी में कमी आती है साथ ही मिट्थी में अपर्दन सॉल एरोशन एवं पोशक तत्व खत्म होने को भी मियंत्रित किया जा सकता